चात्र चात्रो नमस्तार महाराजासुरजमल पीजी महाविध्दाल की ओन्लाइन डिजिटल क्लास में फिर्चे आपका एक बात फ्रॉआगाज चात्रो अपने विश्व को प्रादीशनिक बहोल में अपने आस्ट्रेलीया महधीर जा रहा था तो जो आस्ट्रेलीया महधीर के तर्स्थर्थ प्रेस्थे सबसे क्या है? छोटा और यह सबसे छोटा होने के कारद इसकी अपने इससे पहले इसके पड़े थे इसके भोतिक प्रदेश तो जो भोतिक प्रदेश थे वो भोतिक प्रदेश को मुखे रूप से चार भाबों में बाटा गया है और अब जो अपने आज चोपना विशह है वो विशह है आस्ट्रेलिया महादेव की जलवाई। जलवाई की दरस्टी से आस्ट्रेलिया की इस्तिती बहुती प्रतिकूल है यानि बहुती प्रतिकूल होने का एक रीजन है ये कारण है वो ऐसे है कि जो आस्ट्रेलिया महादी पर इसके चारू तरब क्या है मासागर है यानि चारू तरब मासागर होने के कारण यहां की जो जलवायू है, वो बिल्गुल क्या है? यानि प्रतिकुंपरस्तितिव में बाय जाती हैं. तो यहाँ की जलवायू उपर अक्सां से इस्तिती यानि मुक्यरूप से जो अक्सां से इस्तिती है, आकार है, धरातल है, तता समुद्र जलदारों का प्रभाव भी द्रश्टी गुजर होता है जिसके कारण इसका अधिकांस भाग उश्वने कटिबन दिये है यानि इसका अधिकांस भाग क्या है उश्वने कटिबन दिये है पूरु पस्षिम अधिक विस्तार के कारण अक्सान से प्रभाव कम हो पाता है और फिर भी यह व्यापारिक हवाओं उश्वने तता सितोस्न चक्रवातों से क्या रहता है प्रभावित रहता है यानि जो मक्कर रेखा है मक्कर रेखा इसके मद्य से बुजरने के कारण। इसमें जो व्यापारी खवाएं हैं वो व्यापारी खवाएं तता उस्रव शितोस्न चक्रवातों से क्या होता है प्रभावित होता रहता है और आस्ट्रेलिया का एक तियाई से अधिक भाग उस्रकटिबंदे में आता है यानि एक बटा तीन भाग उस्रकटिबंदे शेत्र यहां की यहां की जल्वाल उपाद अक्समंसिये इस्तिती आगा आगा दरातल तता समुद्र जद्धारों का प्रभाव आगा तता शमुद्र जद्धारों का प्रभाव द्रश्टी को जरूता है जद्धारों का प्रभाव द्रश्टी को जरूता है द्रस्टिगोचर होता है मक्कर रेका आस्टेले के मद्दे से गुजरने के कारण मक्कर रेका आस्टेले के मद्दे से गुजरने के कारण गुजरने के कारण इसका अधिकान स्वाग पूश्न कटिवल्दी है इसका अधिकान स्वाग पूश्ने कटिवल्दी है पूश्ने कटिवल्दी है पूश्ने कटिवल्दी है पूर पस्सिम अधिक विस्तार के कारण अधिक विस्तार के कारण अधिक विस्तार के कारण अक्सान से फ्रफाव कम हो पाता है अक्सान से विस्तार कम हो पाता है कम हो पाता है, फिर भी यह है व्यापारिक हवाओं फिर भी यह है व्यापारिक हवाओं फिर भी यह है व्यापारिक हवाओं उस्न तता सितोस्न चक्रवातों से प्रभावित रहता है उस्न तता सितोस्न चक्रवातों से प्रभावित रहता है प्रभावित रहता है आस्ट्रेलिया का एक तियाई से अधिक भाव आस्ट्रेलिया का एक तियाई से अधिक भाव अधिक भाव उस्त में कटी बननी ये शेत्र के अंत्रगत आता है शेत्र के अंत्रगत आता है यह इसमें यह मुख्य है जो इसकी मुख्य भाग है हाँ तो अपने चात्रों जो आस्ट्रेले की जल्वायों पर अक्सान से इस्ति आकार कता समुद्रे जल्वाराओं का जो पर अबाव दिस्ति को जल्व होता है इसने मकर रेका आस्ट्रेले का मद्देशे गुजर्मे की कारिश्का का जो अधितान समाग है वो उसने कटिवन्द्य है और पूरों पस्ति नाजिक विस्तार के का अक्सान से विस्तार कम हो पाता है फिर भी यह है आस्ट्रेलिया का एक त्याई भाग यानि एक बटा तीन भाग उसने कटिवन्द्य शेत्री के अंत्रगता आता है यानि कहने का मतला फिर भी एक बटा तीन भाग उसने कटिवन्द्य के अंत्रगता रहा है आस्ट्रेलिया के जलवाई उपर्देश, अब मुखे जो जो टौफिक है, वो है आस्ट्रेलिया के जलवाई उपर्देश, तो आस्ट्रेलिया के जलवाई उपर्देशों में, अपने आस्ट्रेलिया के जलवाई उपर्देश, तो आस्ट्रेलिया के जलवाई उपर्देश जो ने उच्छे प्रताएं के छेड़ा हुआ पाड़ें के आस्पेड एके ज़वा हुआ पर देग्स तो जो आस्पेलिय की जलवाई पर देशा आस्पेलिय की जलवाई प्रादेशिक विविन्ता तता सेत्रे विविन्ताउं के आदार पर इसे छे जलवाई विभागू बाटा गया है जलवाई प्रादेशिक जलवाई प्रादेशिक भिन्यता तता शित्री विभिन्ता शित्री विभिन्ता के आधार पर इसे 6 खापों में बाटा रहा है कितने वागों में बाटा रहा है जिसमें यानि पहला भाग है वो है उसने कटिमंदे आध्रे जल्वायू पर देश् उसने कटिमंदे आध्र जल्वायू पर देश् इस जल्वायू पर देश्का विस्तार उत्री आस्टेलिया में है इसने है उत्री आस्टेलिया में है उच्च तता उच्च ताक्मान तता अधिक वर्षा इस जल्वाय की प्रमुक विस्ता है उच्च तत्मान तता अधिक वर्षा इस जल्वायू की प्रमुक विस्ता है जल्वाय की प्रमुक विस्ता है यहां वर्षा का वार्षिक विस्तार से सो सेंटी मिटर तक होता है यहाँ वर्षा का वासिक पोशा 50 cm से 100 cm तक होता है से 100 cm से 100 cm होता है इसके बाद में दूसरा है सितोस्न आत्र पूर्वी तटिये जलवाई फर्देश दूसरा है सितोस्न आत्र जलवाई ओ सितोस्न आत्र पूर्वी दलवाई पूर्वी तटिये सितोस्न आत्र पूर्वी तक ही दलवाई ओ इस जलवाई पूर्देश में मुखे रुक्षे जो क्विंस लेंड है क्विंस लेंड तता नू साउथ वेल्स के पूर्वी तट तता तस्मानिया शामिल है इस जलवाई पूर्देश में इस जलवाई पूर्देश में इस जलवाई पूर्देश में क्विंस लेंड तता नू साउथ वेल्स के पूर्दी तता नू साउथ वेल्स के पूर्दी ताए कूर्विस्ता तता तस्मानियां तक का भाव शम्लिक्या रावा है तस्मानियां तक का भाव शम्लिक्या राव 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 शम्लिक तता ग्रीस में काल में 21 डिगरी सेल्सियस ताकमान रहता है 21 डिगरी सेल्सियस ताकमान रहता है वासित वर्षा वासित वर्षा का उज़ा लगवक्त 100 cm की आस्वास रहता है 100 cm की आस्वास रहता है तो इसे इतितो रहा है इसे पता चल रहा है कि इस जल्वायों में यानि जो शीत काल का दोर्षा ताकमान होता है वो 10 डिगरी सेल्सियस ताकमान में जो ताकमान है वो 21 डिगरी सेल्सियस की आस्वास रहता है तता यह जो वर्षा का उश्थ है भूमते शागरी जल्वाई पर्देश तो इस भूमते शागरी जल्वाई पर्देश में यह पर्देश एक निरंतर पर्देश है इसमें पस्मी आस्ट्रेलिया का दक्षनी पस्मी भाग यह पस्मी आस्ट्रेलिया का दक्षनी पस्मी भाग तता दक्षनी पूर्वी आस्ट्रेलिया के जो विक्टोरिया प्रांत का जो पस्मी भाग भी इसमें क्या होता है समलित किया जाता है और सीतरीतु में सादान थंड तता वर्षा एम्शुष्क ग्रिस्म्रितु इस जल्व अब भुमद्य सागरे जलवायों के अपने बात करें तो सीधे सब्दों में इसकी बात करें जो भुमद्य सागरे जलवायों जो भुमद्य रेखा है इस भुमद्य रेखा के 0 डिगरी से 15 डिगरी उत्तार तता 0 से 15 डिगरी दक्षन की तरह जो जलवायों पाई जाती है उस भुमद्य साग्रे जल्वाई के नाम से उसको जाना जाता है। तो यह जो भुमद्य साग्रे जल्वाईू है। इस भुमद्य साग्रे जल्वाईू में मुख्य रूप से जितने भी रसदार फल होते हैं। वो सारे रसदार फल इसी में उत्पन होते हैं, इसी में पैदा होत इसे में प्रोडेक्शन होता है यानि शर्वाजी चितने भी फलदार पोदे हैं वो भुमद्य साग्रे जलवायू या भुमद्य साग्रे शेत्र के अंतरगत उत्पन होते हैं जैसे नीम्बू है नारंगी है शंत्रा है अंगूर है यह सारे किसके अंतर गताते हैं भुमद्य यह ना स्वार शेंटे में क्यास पास है कोई सा लुबने साथ रहे जलुआ है शेंट्र में लबब शेंटे में यहां यहां होती है ब्रश्ण होती है अब इसके बात में खोड़ता है शीतोष ने जलुआई परदेश और शीतोष ने जलुआई परदेश तो शीतोष ने जलुआई परदेश ने इसकी इसका जो विश्थार है आस्ट्रे ले बित्पत्र के से इस जलुआई का विश्थार आस्ट्रेलिया के तट्ये सेत्र के अतिरिक्त तट्ये सेत्र के अतिरिक्त तट्ये सेत्र के अतिरिक्त दक्षनी पूर्वी सेत्र में है अतिरिक्त दक्षनी पूर्वी सेत्र में पायदाता है यह आखे इसमें ओशत ताप्मां शत्ताइश डिवी सेल्शे सत्ता इसमें तर्वी सेल्शे सत्ताइश डिवी सेल्शे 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 स्तता वर्षा का वार्षे खोश्र तता वर्षा का वार्षी कोशद वर्षा का जो वार्षी कोशद है पचास सेंटीमेटर तक रहता है पचास सेंटीमेटर तक होता है यह रहता है और इस प्रकार की जलवायों में जो शितोस्न धास के जितने भी शितोस्न धास के श्यत्रों का विकास हुआ है यानि इस प्रकार की जलवायों में इस प्रकार की जलवायों में कि शीतोस ने गास Эस्टे हो झा buyers के श्यक्र वाद उस्याजर इस प्रकार के जानाई श्यफर्ण गाश के शेत्रों कर भर दो एक यह घार समस्य घास के शेत्रूं का विकास हुआ है, क्या हुआ है? विकास हुआ है, आस्त्रेलिया में एक डाउन्स के नाम से रहं चाता है, तता आस्त्रेलिया में इसे डाउन्स के नाम से जाना जाता है यानि आस्ट्रेलिया में इसे डाउन्स के नाम से जाना जाता है जो बहुत पार पुशन पूचा जाता है कि जो आस्ट्रेलिया में घास के मैदान होते हैं उन घास के मैदानों को किस नाम से जाना जाता है तो आज के लिए में जो गास के मैदान है उस गास के मैदानों को डावल्स के नाम से जाबा जाता है याडिने हैं हमेसा याज रिखनी आपको हमेसा के लिए याद रखना है अब एस उसके मरुस्त लिए दिर्ववा आप देश पाफ वा है पाच जोआ है सुसके मरुस्त लिए जलवाई परदेश सुसके जलवाई मरुस्त लिए परदेश तो सुसक जलवाई मरुस्त लिए परदेशों में यह के नाम से विदितोरा नाम से पता चल रहा है कि इस प्रकार की जलवाई आस्टेले के सरवादिक सेत्रे में पिस्टत है इस प्रकार की जलवाई प्रकार की जलवाई प्रकार की जलवाई तो इस प्रकार की जलवाई है यतर है यह है पत्रकार की जलवाई इस प्रकार की जलवाई यह हैं आंत्रिक भाग्ट सूसे सेत्रिक के अंत्रगत आता है, जहां इस प्रतार की जल्वायुक आई जाती है, आस्ट्रेलिया के लगबाग आदे भाग पर इस जल्वायुक का काफी विस्तार है, इस प्रदेश में उत्री आस्ट्रेलिया का कुछ भाग भी समलित है, ग्रिस में तो जो गरम तता सुस्क होती है, जो विशाल मरुस्तले शेत्रों के कारण, यानि देनिक तापांतर, यह प जो प्रदेश में तापमान अधिक होगा, और तापमान अधिक होगा, तो उस जो आपमान काफी अधिक होता है, याने शेत्र की जो रातियां होती है, वो भी क्या? बहुत छोटी होती हैं और दिन होते हैं जो गर्मी में जो दिन होते हैं वो काफी बड़े होते हैं तो ओशत आपमार यहां 32 डिगरी सेल्चेस से अधिक रहता है और ओशत वर्षा 25 सेंटिमेटर से विक कम तता एनिश्यत होती है यहां का जो ओशत आपमार यहां का ओशत आपमार यहां का जो ओशत आपमार है वो ओशत आपमार लगबाग 32 डिगरी सेंटिमेटर क्या साथ रहता है लगब 32 डिगरी सेंटिमेटर के आसपास रहता है और वर्षा का दो ओशत है वर्षा का ओशत लगब 50 सेंटिमेटर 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 कम तता एनिश्यत रहता है इतना रहता है एनिश्यत रहता है अब है और दिशुष्क जलवाई हूँ छटाना बड़की और दिशुष्क जलवाई हूँ अर्दिशुष्क जलवाई हूँ है इस प्रकार की जलवाई हूँ आस्त्रेया में मरुष्क जलवाई हूँ इस प्रकार की इस प्रकार की जलवाई हूँ आस्त्रेया में मरुष्क जलवाई हूँ इस प्रकार की जलवाई हूँ आस्क्रिलिया में मरुस्त्री जल्वयू सित्रों के तीन और विश्त्रिक है, तीन और विश्त्रिक है। के अलवा, मरुष्टन के अलवा, यहां वर्षा काफी अधिक होती है, क्या होती है, काफी अधिक होती है, यहां वर्षा काफी अधिक होता है, यहां वर्षा काफी अधिक होता है, अब इसमें मुख्य चीज़ यह है, कि जो आस्तिले की जर्वायू वहां की शेत्रिता तदा वहां के विमिन्ता के आदार पर कितने वागू में इच्छे वागू में बाटा गया है, जिसमें प्रतम प्रकार गया है, उसमें कटी बंदी यह जर्वायू, अब उसमें कटी बंदी जर्वायू से टास्तिले की वहां की जर्वायू वहां की जर्वायू वहां की जर्वायू वहां गर्मी पड़ती है, तून की जर्वायू में की जर्वी यह जैए, छाला गर्मन ऑकर गर्मी से रात मिलती है, इस्त के बारान बो मत्या हिर शाहित दरोइच कि नबर की, फ़क्त नबर की, सिट्वप प्रोंबर चिट्व में जलोईग जिसके आंट पस्कियास्टेर है तो आंत्रिकांगे शुष्क संत्र के अंत्र के उत्र के तरता है वह जो पचास संत्र के वह जोता है अर्द शुष्क दरोई तो अर्द संत्र के दरोणे में बटा हुआ है और बश्क दरोई बटा होने के कारण यहां जो तिनका प्रेंप्रेजर है वो कापी अधिक होता है यह इसकी मैं यह इसमें तूर्शन आता है कि आस्ट्रेलिया माधीब को कितनी भूबागों में बाटा गया है तता इसकी जलव मुखेट चरोइब में बाटा गया है विश्त्रीत भूबागों माटा गया है तता इसकी जलवाई को मुक्यय छे बागों पेर करो तो पेर करते के में इसको मैं निश्चित रूप से बनाना है जितने अधी मैंप्स का अप्रियो करोगे उतने ही अच्छे माक्स आएंगे तो यह अपना जो आज पर लिया पादियू की जलवाई होगे उसका वर्गी कंड यही समाब करते हैं बहने वाद़ है